देखिए हमने Reducible to Exact जब बताया तो कितने टाइम बताए हैं, चार टाइप कि अलग अलग टाइप के, कि कैसे उसको हम एग्जैक्ट Differential equation बनाएंगे। अब ज़रा समझिएगा कि अगर कोई Differential equation, अभी लिखिएगा नहीं, हमने कहा कि कोई Differential equation m x plus m d x plus n d y बराबर जीरो के फॉर्म में हो, जहां एम एक्स, एम और एन क्या है, they are x, x and y के function, they are the function of x and y. तो हमने कहा भाई डेवर एम अपान डेवर क्या करेंगे, वाई करेंगे, और डेवर एन अपान डेवर एक्स करेंगे। अगर ये दोनों इक्वल आ गए तो Differential equation कैसा होगा, एग्जैक्ट होगा। तो एग्जैक्ट होगा तो उसका सोल्यूशन क्या होगा, इंटीग्रल एम डी एक्स करेंगे और यहाँ पर क्या करेंगे, वाई को कांस्टेंट मानेंगे और plus integral N d y करेंगे और यहाँ पर क्या करेंगे, leaving the term containing x, containing x is equal to c, मतलब जिस टर्म में भी एक्स का किसी भी प्रकार से उसका जो रिश्तेदारी है तो उसको हटा देंगे, ठीक है। अब हमने कहा कि अगर मान लीजिए ये Differential equation इस टाइप की नहीं है तो मतलब ये चीज़ इक्वल नहीं है तो, तो वो एग्जैक्ट नहीं है, उसको एग्जैक्ट बनाएंगे। तो उसके चार फॉर्मेट बनाए गए, बताए गए। अब ये जो हम फॉर्मेट बताने जा रहे हैं इसको सबसे टफ फॉर्मेट माना जाता है, tough in the sense calculation के नाम पे, ठीक है। तो देखिए कैसे इसको पहचानेंगे, पहले ये समझिएगा। देखिए अगर Differential equation का जो फॉर्मेट है वो जरा देखिए कैसा हो, x to power a into y to power b, अंदर जरा देखिएगा डी एक्स साथ वाई का मल्टीप्लाई है और डी वाई के साथ एक्स का मल्टीप्लाई है, सिंगल पावर है एक्स की, ध्यान रखिए वाई की सिंगल पावर है, और इंटू एम एन जो भी है, एक्स की power c into y to power d, d x साथ वाई का मल्टीप्लाई है इंटू पी है, और डी वाई के साथ एक्स का मल्टीप्लाई इंटू क्यू है, जहां पर ए है, बी है, सी है, डी है, एम है, एन है, पी है, क्यू है, सब कांस्टेंट है। तो अगर ऐसा फॉर्मेट आ गया, ऐसा फॉर्मेट आ गया तो इसमें इंटीग्रेटिंग फैक्टर जो होता है वो मान लिया जाता है x to power h into y to power k मान लेते हैं, ठीक है। अब चूंकि हमने यहाँ ए बी सी डी मान लिया तो हमने ये मान लिया, अब मान लिया कोई और क्वेश्चन होगा तो हम x to power a into y to power b मान लेंगे। ये इंटीग्रेटिंग फैक्टर हम मान लेंगे, अपने आप मान लिया। अगर इसको इंटीग्रेटिंग फैक्टर माना, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि इससे अगर इस Differential equation को मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो Differential equation कैसा हो जाएगा, एग्जैक्ट हो जाएगा। फिर क्या करेंगे, इस इंटीग्रेटिंग फैक्टर से इसको मल्टीप्लाई करेंगे और इसको इस फॉर्म में ब्रेक करेंगे, m, m d x plus N d y बराबर जीरो। इस फॉर्म में ब्रेक करेंगे, कैपिटल एम की हम बात कर रहे हैं, वो स्मॉल एम एन ये सब कांस्टेंट है। और ये आपने क्या कहा है कि मल्टीप्लाई करने के बाद आपका Differential Equation कैसा हो गया है, एग्जैक्ट हो गया, यही माना ना आपने। तो यानी कि यहाँ पर डेवर एम अपान डेवर वाई और डेवर एन अपान डेवर एक्स को अपने आप क्या कर देंगे, आप इक्वल कर देंगे। जब इक्वल करेंगे तो सिंपल सी बात है कि उसमें एच के भी आएंगे, फिर कोफिशिएंट इक्वेट करेंगे और इक्वेट करने के बाद एच और के की वैल्यू निकालेंगे। तब एच के की वैल्यू मालूम हो जाएगी तो अपने आप एग्जैक्ट का कॉन्सेप्ट आ जाएगा। और फिर जैसे एग्जैक्ट वाला इक्वेशन लगता है वैसे हम लगाएंगे। तरीका समझ में आया? इसे नोट करिए, तब हम कोई एग्जाम्पल लेते हैं। देखिए ध्यान से, ये Differential Equation आपका है two y square plus four x square y d x plus four x y plus three x cube d y is equal to zero. पहले तो इसको आप क्या करेंगे कि m d x plus n d y के उसमें ब्रेक कर देंगे, कंपेयर कर देंगे। तो एम की वैल्यू क्या आएगी ये, और एन की वैल्यू क्या आएगी ये। इसके बाद क्या करेंगे, डेवर एम अपान डेवर वाई करेंगे, डेवर एन अपान डेवर एक्स करेंगे और दोनों इक्वल नहीं आएंगे। फिर आप क्या कहेंगे कि ये एग्जैक्ट Differential Equation नहीं है, पहली बात। अब किस फॉर्मेट है उस फॉर्मेट में उसको पहचानने की कोशिश करिए, ठीक है। देखो फॉर्मेट में कई प्रकार से इसको पहचान सकते हैं। अगर हम ध्यान से देखें, देखिए अभी लिखिएगा नहीं क्योंकि Type 5 बता रहे हैं इसलिए Type 5 में पहुंचेंगे, लेकिन अगर हम यहाँ से y कॉमन ले लें तो आएगा two y plus four x square y d x. यहाँ से x कॉमन ले लें तो आएगा four y plus three x square x d y is equal to zero. याद करिए आप कुछ, एफ वन ये आपका हो गया f one x y into y d x plus f two x y into x d y, ये फॉर्मेट आ गया। तो इसमें इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होता है, तो इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर हो जाएगा one upon m x minus n y, ये कैपिटल एम लिखिएगा, m x minus capital N y, ठीक है। और जो पिछला तरीका उसे लगा लीजिएगा, एक तो ये तरीका आ गया, ठीक है। अब एग्जाम में लिख के थोड़ी आएगा कि Type 4 है, क्योंकि हम Type 5 बता रहे हैं तो देखेंगे उस फॉर्मेट में इसको ब्रेक किया जा सकता नहीं किया जा सकता। जरा देखिए ध्यान से, सावधान। अगर हम ये y का टर्म और ये वाला टर्म, देखिए हम वो जो बता रहे हैं वो तो आप करोगे ही, इसमें इस y का टर्म और ये वाला टर्म में से हम y कॉमन ले लें तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा टू वाई डी एक्स बचेगा, टू वाई और डी एक्स, और प्लस यही क्या बचेगा फोर एक्स डी वाई, यही बचेगा ना, चेक करते हैं गलत तो नहीं। और प्लस यहाँ से क्या कॉमन दिख रहा है एक्स स्क्वायर, यहाँ भी एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर कॉमन ले लें तो यहाँ क्या बचेगा Four y d x plus three x d y is equal to zero. देखिए अगर इसको हम देखें तो यहाँ x की पावर जीरो है, y की पावर वन है, in bracket two y d x plus four x d y है, प्लस यहाँ पर x की पावर टू है, y to power zero है, four y d x plus three x d y is equal to zero हुआ। क्या ये बिल्कुल वही फॉर्मेट नहीं जिसकी हम अभी बात कर रहे थे? वही है ना फॉर्मेट। तो क्या करेंगे, इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या मानेंगे आप, x to power h into y to power k। अब एच के लिखने थोड़ा अजीब लगता है, तो यहाँ पर इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या मान लेंगे हम, लेट इंटीग्रेटिंग फैक्टर है आपका x की power a into y to power p। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर हम इससे इसको मल्टीप्लाई कर दें तो ये इक्वेशन क्या हो जाएगी, एग्जैक्ट हो जाएगी या इंटीग्रेबल हो जाएगी, यही मतलब हुआ ना। तो हम क्या करेंगे, इक्वेशन वन को हम इससे मल्टीप्लाई करते हैं, मल्टीप्लाइंग मल्टीप्लाइंग इक्वेशन वन बाई x की power a into y to power b, we get, multiply करिएगा। देखो जब x की पावर a y की पावर b यहाँ मल्टीप्लाई करोगे क्या बन जाएगा, क्या ये x की power a into y to power b plus one नहीं बनेगा? इतने से मल्टीप्लाई कर रहे हैं केवल हम, और ब्रैकेट में जो लिखा हो लिखा ना दो, two y d x plus four x d y plus, इसमें जब x की power a into y to power b से करोगे तो क्या ये x की power a plus two into y to power b नहीं बनेगा? तो ये क्या आ जाएगा, four y d x plus three x d y is equal to zero. गलती ना हो क्योंकि हमसे कैलकुलेशन बहुत जल्दी मिस्टेक हो जाती है। ए प्लस टू, उसका रीज़न है कि हम जब ये लगा रहे होते हैं तो मेरा दिमाग दो स्टेप आगे चल रहा होता है कि उसके बाद ये होने वाला है, तो वही गड़बड़ हो जाता है। अब यहाँ पर ब्रैकेट खोल देते हैं, ठीक हो, सावधान, जब हम इसके साथ ले जाएंगे इसको, दे, देखिए ध्यान से, इसके साथ ले जाएंगे तो ये क्या आएगा, टू एक्स की power a into y to power b plus two आएगा, आएगा ना, मतलब वो खड़बड़ा गया, डर गए रे क्या है। टू एक्स की power a into y to power b plus two आएगा, उसके साथ क्या आएगा, डी एक्स आएगा, डी एक्स आएगा और प्लस, और इसके साथ ले जाओ क्या आएगा, फोर एक्स की power a plus one into y to power b plus one d y आएगा, सही कहा मैंने, प्लस यहाँ पे देखिए जब इसके साथ ले जाओगे तो फोर एक्स की power a plus two into y to power b plus one d x आएगा, और प्लस इसके साथ ले जाओगे तो थ्री एक्स की power a plus three into y to power b d y is equal to zero आएगा।
बोले वही वाला मेथड ज़्यादा ठीक है, इसकी तो हाइट बिल्कुल अमिताभ बच्चन तरह होती चली जा रही है। हाँ कोई बात नहीं है, नोट कर लिया। देखिए थोड़ा सा देख ले, गलती ना हो रही हो, नहीं हो रही नहीं होगी, लेकिन ना हो रही हो तो अच्छी बात है। ये ब्रैकेट बंद। अब इसमें क्या करेंगे हम, dx वाले एक तरफ करेंगे, dy वाले एक तरफ करेंगे, तभी तो m d x plus n d y होगा ना। देखो मैं जब dx वाला एक तरफ करूंगा, जरा सावधान, क्या ये आपका टू एक्स की power a y to power b plus two d x के साथ आया है, और प्लस फोर एक्स की power a plus two into y to power b plus one के साथ क्या आ गया, डी एक्स आ गया, प्लस और डी वाई के साथ ये फोर एक्स की power a plus one into y to power b plus one plus three x की power a plus three into y to power b d y is equal to zero, ये आया है, ठीक है। अब इसको हम कंपेयर किससे करेंगे, comparing by, comparing by m d x plus n d y is equal to zero. तो ये m क्या हो जाएगा, टू एक्स की power a y to power b plus two plus four x की power a plus two y to power b plus one, और n क्या हो जाएगा, फोर एक्स की power a plus one y to power b plus one, सही है ना, हाँ ठीक, फिलहाल तो ठीक लग रहा है, कहीं गलती ना हो गई हो, प्लस थ्री एक्स की power a plus three y to power b. आपसे क्या कहा उन्होंने कि ये एग्जैक्ट है, भाई आपने पहले मान लिया ना कि जो हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर माना है ये हम मान के चले हैं कि ये एग्जैक्ट बन गया, यानी ये इंटीग्रेबल हो जाएगा। तो आप लिखेंगे एज this is exact, तो यानी कि इसमें कंडीशन क्या लगेगी, सो डेवर m upon डेवर y is equal to डेवर n अपान डेवर एक्स, ऐसा बोला इन्होंने, ये दोनों इक्वल होंगे ही होंगे। देखो जब इसको y के रेस्पेक्ट में करेंगे तो सावधान, y के रेस्पेक्ट में करेंगे क्या आएगा, देखो x तो कांस्टेंट हो जाएगा और y की पावर b plus two का क्या होगा, टू पहले से है, ये b plus two into x की पावर a पहले से था, y की पावर b plus one आ जाएगा, एक पावर कम हो जाएगी ना, इतना दिमाग लगा रहा हूँ। और इसको जब करेंगे तो प्लस फोर तो पहले से है, b plus one x की power a plus two into y की पावर b आ जाएगा, Is equal to N को किसके रेस्पेक्ट करना है, एक्स के रेस्पेक्ट में। जब एक्स के रेस्पेक्ट में करोगे तो यहाँ देखो फोर बाहर ही है, ए प्लस वन आएगा और एक्स की पावर ए कम हो जाएगी और वाई की पावर वही रहेगी, और प्लस इसको जब करेंगे तो थ्री ए प्लस थ्री बाहर आ जाएगा, एक्स की पावर ए प्लस टू हो जाएगा और वाई की पावर बी हो जाएगी। एक पेज एक बोर्ड पे नहीं आ पा रहा है, नहीं अब नहीं आ पा रहा तो क्या किया जाए। अब दोनों तरफ आप कोफिशिएंट को इक्वेट करिए, सावधान। अगर आपको ध्यान से दिख रहा हो कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, x की पावर ए वाई की पावर बी प्लस वन है, उधर है कि नहीं है, उधर भी है, x की पावर ए वाई की पावर बी प्लस वन। तो यानी कि जब आप लिखेंगे equating the coefficients, equating the coefficients, तो देखिए यहाँ पर x की यहाँ कोफिशिएंट क्या हो जाएगा, टू ब्रैकेट में b प्लस टू, और यहाँ किसके इक्वल हो जाएगा, ये कर रहे हैं ना ये वाला, तो आएगा फोर ए प्लस फोर। थोड़ा कैलकुलेट कर लिया जाए, ऐसा करते हैं फोर बाहर लिखो तो उसका कट पिट जाएगा, फोर ए प्लस वन। जरा सावधान, यहाँ से टू से कैंसिल हो जाएगा ये, तो इधर क्या बचेगा, b plus two is equal to two A plus two, यानी यहाँ जो इक्वेशन आई है वो क्या आ जाएगी, टू और टू कैंसिल हो गया, लो ये भी वेरी गुड, तो ऐसे कैंसिल हो गया, यानी बी बराबर टू ए आ गया, बी बराबर टू ए, एक कंडीशन ही आ गई है ना। इसको क्वेश्चन नंबर आप कौन सा डाल देंगे, अब वो टू डाल दो, पहले वन पड़ा नहीं पड़ा पड़ा, बी किलो टू ए आ गई। अब दूसरा इक्वेट करते हैं, देखिए ये नहीं रब करेगी तो इस पर वैल्यू रखी जाएगी, ये वाला रब किए दे रहे हैं, गलती ना हो बस यही गलत डर लगता है। देखिए इसके बाद दूसरी एक्स की पावर क्या है, देखिए ये आपकी x की power a plus two y की पावर बी है, और यहाँ भी x power a plus two y की पावर बी है, तो इसका मतलब इसका जो कोफिशिएंट है वो क्या है, फोर बी प्लस वन है, और वहाँ क्या है, थ्री ए प्लस थ्री है, सही कहा ना, यानी four b plus four is equal to three A plus nine. अब देखो बी की जगह क्या रख सकते हो आप, टू ए, तो बी का मान अगर यहाँ टू ए रख दें तो ये क्या आएगा, four into two A plus four is equal to three A plus nine. Calculate किया जाए, ये आपका एट ए है और ये थ्री ए इधर आएगा कितना हो जाएगा, फाइव ए, उधर क्या हो जाएगा फाइव, तो ए की वैल्यू क्या आ गई, वन आ गई, ए वन आ गया ना, और ए को जब वन रखेंगे यहाँ पर तो बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू आ जाएगी, तो ये ए और टू निकल आया, ए और बी, अच्छा यही तो m और n है, तो आप चाहो तो इस वैल्यू को आप अपनी Differential Equation रख लो या डायरेक्ट m कर दो, m पे रख दो, ठीक है। तो इसका मतलब से m की वैल्यू क्या हो जाएगी, रख दो यहाँ उठा करके। So m is equal to, question लंबा है, तरीका इजी है, अब वो तो फिर तुम भी लंबे हो गए हो। देखो so m is equal to क्या हो जाएगा, m is equal to a को क्या रखेंगे वन और b को क्या रखेंगे टू, तो क्या हो जाएगा two into x into y की power four plus four into x की power three into y power three आएगा, ये तो m आएगा ना, two x y power four plus four x cube y cube, ठीक है। और n की वैल्यू क्या आएगी, फोर इंटू एक्स की power two into y to power three plus three into x की power four into y to power two, ये आएगी, ठीक। तो जो अच्छा एग्जैक्ट है तो पहले आपको मालूम है भाई, अगर आप ये जहां पर आपने एम डी एक्स और एन डी वाई से कंपेयर किया था वहां भी रखोगे तभी यही तो आएगा एम की वैल्यू और ये एन आएगा। तो जब हम सो जनरल सोल्यूशन जब इसका निकालेंगे, जनरल सोल्यूशन क्या होता है, integral M d x y constant plus integral N d y, यहाँ क्या लिखेंगे, leaving the term containing x, containing x is equal to constant. देखो इंटीग्रल एम डी एक्स, तो एम भाई साहब तो ये है two x y to power four plus four x cube y cube d x plus, जरा एन में देखिए क्या एन में कोई टर्म है जिसमें एक्स ना हो, दोनों में है, तो जीरो डी वाई कर, ये देख के बड़ा अच्छा लगता है क्योंकि जीरो लग दो और आगे के काम खत्म। आप इसको इंटीग्रेट करो, एक्स के रेस्पेक्ट में कितना आएगा, इसका आएगा two x square, two x square by two into y power four plus four x power four by four y cube is equal to c. तो टू से टू कट गया, फोर से फोर कट गया, x square y power four plus x power four y cube is equal to constant. ये आपका solution of this differential equation आया। हाँ, ये थोड़ा सा लेंदी है, मतलब B.Sc के हाइट के हिसाब से एक्चुअली में इसकी लंबाई है, ठीक। देखिए इसमें रूल टू लग रहा था ना, लेकिन जरूरी नहीं कि इंटीग्रेटिव फैक्टर उससे निकले और इतना इजी निकले कि आप सॉल्व कर ले जाओ। जब one upon m x minus n y करोगे तो हो सकता है कैलकुलेट करके डिनोमिनेटर थोड़ा सा हाथी टाइप का हो, ठीक है, टफ भी हो सकता है ना, तो देखना पड़ेगा उसमें। एक और एग्जाम्पल देखिए, देखिए एक और एग्जांपल देख, देखते हैं। लिखा है y square plus two x y d x plus two x two x cube minus x y d y is equal to zero. अगर ध्यान से देखो यहाँ से कॉमन वाई होगा, वाई बाहर निकाल लेंगे, यहाँ से एक्स होगा, एक्स बाहर निकाल दें, ये फॉर्मेट क्या बन जाएगा, f one x y into y d x plus f two x y into x d y. तो आपका इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकल आएगा one upon m x minus n y. लेकिन चूंकि फॉर्मेट Type 5 है तो थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं, मतलब वो मेथड भी यहाँ लग सकता है। देखो ध्यान से, थोड़ा देखना पड़ेगा कहाँ से किसको हम कॉमन लें। देखो ध्यान से, यहाँ पर आपका टू एक्स वाई है, यहाँ आपका टू एक्स क्यूब है। तो अगर इन दोनों को हम एक साथ लिखें और कॉमन क्या ले लें आप, टू एक्स कॉमन ले लें, तो यहाँ क्या बचेगा, यहाँ बचेगा वाई डी एक्स और यहाँ क्या बचेगा एक्स स्क्वायर डी वाई, ये बचेगा ना। यहाँ से देखो, यहाँ से ये, ये है वाई, वाई स्क्वायर और ये है माइनस एक्स वाई, क्या कॉमन है, प्लस वाई कॉमन है। यहाँ क्या बचेगा, वाई डी एक्स और plus minus x d y is equal to zero, ये हो गया। अब आपका जो पीछे वाला बताया था अभी मेथड Type 5 है, तो Type 5 है, यानी ये आपका एक्स पावर वन है, वाई पावर जीरो है। भाई अगर कंपेयर करें तो यहाँ एक्स पावर वन है और वाई पावर यहाँ क्या है, जीरो है, और यहाँ वाई पावर वन है, एक्स पावर क्या यहाँ पर है, जीरो है। तो हम इंटीग्रेटिंग इसको इक्वेशन वन डाल देंगे। इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या मानेंगे, लेट इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या मानेंगे आप, एक्स की power a into y power b. ये मान के चलेंगे कि ये इंटीग्रेटिंग फैक्टर है और जब इसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आपका जो इक्वेशन है वो एग्जैक्ट हो जाएगा। तो multi, multiplying, multiplying equation one by integrating factor, जो कि हम लिख चुके हैं। करो जरा, देखो जब इसमें मल्टीप्लाई करोगे तो क्या ये x की power a plus one into y to power b आएगा, वाई पावर जीरो है ना यहाँ पर, और ब्रैकेट में y d x plus x square d y. यहाँ जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा x की power a into y to power b plus one in bracket y d x minus x d y is equal to zero आएगा। अब देखो ध्यान से, थोड़ा डायरेक्ट कर दें। देखो जब ये चीज इस ब्रैकेट के साथ जाएगी तो ये क्या आएगा, टू एक्स की power a plus one into y to power b plus one d x आएगा, डी एक्स आएगा ना, और यहां भी डी एक्स आएगा।
तो यहाँ क्या आएगा, प्लस एक्स की power a into y to power b plus two, दोनों में डी एक्स आएगा और डी एक्स को हमने बाहर लिख लिया, ठीक। यहाँ पे देखिए जब इस स्टेप का मल्टीप्लाई इससे करोगे तो क्या आएगा, टू एक्स की power a plus three into y to power b के साथ डी वाई आएगा, और माइनस जब इसका इससे मल्टीप्लाई करोगे, ये डी वाई है, तो ये आएगा एक्स की power a plus one into y to power b plus one के साथ डी वाई आएगा, इज इक्वल टू जीरो, ठीक। देखते रहिए कहीं गलती ना हो। यहाँ पर टू एक्स स्क्वायर है, ठीक है, तो यहाँ से हमने एक्स स्क्वायर कॉमन लिया है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो मल्टीप्लाई करो तो x power a plus two आएगा ना, ए प्लस टू आएगा, तो यहाँ पर ए प्लस टू आएगा, थोड़ा सही कर लीजिए। अब देखिए जब इसको एम डी एक्स और एन डी वाई से कंपेयर करेंगे तो क्या मैं कह सकता हूँ ये चीज़ एम लिखी हुई है और ये चीज़ एन लिखी हुई है, और आप कंपेयर कर लेंगे एम और एम की वैल्यू निकल आएगी। फिर आप क्या कहेंगे कि ये चूंकि एग्जैक्ट है, एज इट इज एग्जैक्ट, तो आप लिखेंगे एज इट इज <coughs> सो क्या कंडीशन आएगी, del m upon del y is equal to del n upon del x. अब देखिए ध्यान से, अब हम m को y के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हैं, क्या आएगा, देखो टू एक्स की पावर ए प्लस टू यही रहेगा, y की पावर पहले आ जाएगा, तो आएगा two into b plus one x की power a plus two into y की पावर बी लिख सकता हूँ। इसको जब y के रेस्पेक्ट में करेंगे तो प्लस बी प्लस टू बाहर आएगा इंटू एक्स की power a into y to power b plus one होगा, इज इक्वल टू इसको y के इसको x के रेस्पेक्ट कर रहे हैं तो यहाँ क्या आएगा, टू ए प्लस थ्री बाहर आएगा, x की पावर ए प्लस टू आएगा इंटू वाई की पावर बी आएगा और माइनस जब यहाँ लिखेंगे x के रेस्पेक्ट में तो ए प्लस वन बाहर आएगा, x की power a into y to power b plus one, ठीक है। अब आप क्या करेंगे इसमें दोनों तरफ कोफिशिएंट इक्वेट कर दो, equating the coefficients, equating the coefficient. सावधान, देखो यहाँ x की power a plus two y power b है, यहाँ x power a plus two y power b है, तो इसका कोफिशिएंट क्या आ रहा है, two b plus one is equal to two a plus three है, टू टू कहीं अपने घर है, तो b plus one is equal to a plus three, तो जहाँ b है वहाँ a प्लस टू लिख सकते हैं। एक ये रिलेशन आ गया आपके पास, आ गया ना।
B plus one is equal to A plus three, तो यहाँ से हाँ ठीक। अच्छा दूसरा देखो x की पावर क्या यहाँ पर है, x की power a y power b plus one है और यहाँ भी है, तो यहाँ कोफिशिएंट क्या है, b plus two है, और वहाँ क्या है, वहाँ पर माइनस का a माइनस का वन है। ऐसा करते हैं ना, b को a प्लस टू लिख दें यहाँ पर, b को यहाँ क्या लिख दें, a प्लस टू, तो a plus two plus two is equal to minus a minus one. देखो ये माइनस से इधर आके क्या हो जाएगा, टू ए, और ये माइनस वन पहले से था, और ये प्लस का फोर जाके क्या हो जाएगा, माइनस का, माइनस का फोर। तो ए की वैल्यू क्या माइनस फाइव बाई टू नहीं आ गई, आ गई ना भाई, माइनस फाइव आएगा ना, ये टू अपान में आएगा। और जब ए को यहाँ रखोगे तो बी की वैल्यू चूंकि ए प्लस टू है तो minus five by two plus two बोले तो कि माइनस वन बाई टू नहीं हो जाएगा। तो ए की वैल्यू आपकी आ गई माइनस फाइव बाई टू और बी की वैल्यू आ गई आपकी माइनस का वन बाई टू। तो अब इस ए और बी की वैल्यू कहाँ रख दें उठा करके, इस इक्वेशन में रख दें, इक्वेशन बस डाल दो कुछ, इसको टू डाल दो, putting A and B in equation number two, या यूं कहिए एम में रख सकते हैं आप, क्योंकि एम हमने अलग निकाला नहीं है यहाँ पर, तो यहीं रखे दे रहे हैं। तो putting A and B in equation number two, देखिए <clears throat> तो हमने कहा putting A is equal to minus five by two and B is equal to minus one by two in equation number two. रखिएगा ध्यान से, देखिए ध्यान से, टू एक्स की पावर ए को हमने लिखा माइनस फाइव बाई टू, तो ये minus five by two plus two है इंटू वाई की power minus one by two plus one है, हम एक्चुअली सब लिख रहे हैं इस जानबूझ करके, प्लस एक्स की पावर बी की वैल्यू ए की value minus five by two into Y की पावर बी है minus one by two plus two d x, है ना, सही कहा मैंने, प्लस यहाँ पर टू एक्स की power A minus five by two plus three into Y to power B है माइनस वन बाई टू, यहाँ लिखे दे रहे हैं माइनस एक्स की power A minus five by two plus one into Y to power minus one by two plus one d y is equal to zero. Calculation mistake ना हो, ये जिम्मेदारी किसकी है, आपकी है, नहीं हम तो गलत कर ही देते हैं। देखो ध्यान से, जब इसको आप कैलकुलेट करोगे सावधान, तो टू एक्स पावर कितना आएगा, माइनस वन बाई टू आएगा, into Y to power one by two आएगा, और प्लस एक्स की power minus five by two आएगा, इंटू वाई टू पावर कितना आएगा, थ्री बाई टू आएगा, तो minus one by two plus one नहीं हो जाएगा। अब इतना थोड़े गलत करते हैं, गलत कर ही देते हैं। इसके साथ डी एक्स आ गया प्लस, यहाँ देखिए minus five by two plus three करोगे तो सिक्स वन बाई टू आएगा, two x power one by two आएगा, into y to power minus one by two आएगा, माइनस एक्स की पावर कितना आएगा, माइनस का थ्री बाई टू आएगा, into y to power one by two आएगा, d y is equal to zero. पहुंचे यहाँ तक। तो क्या आप कह सकते हो कि ये एम है और ये एन है? क्या आप इसको एग्जैक्ट है ये प्रूफ करोगे अभी? आप इसको एग्जैक्ट है ये प्रूफ करना है, क्यों क्यों नहीं प्रूफ करना है? क्योंकि एग्जैक्ट आप मान ही चुके हैं ना, आप दोनों को इक्वेट करके ही तो इसको वैल्यू निकाल रहे हैं। सो जब हम जनरल सोल्यूशन निकालेंगे इसका जनरल सोल्यूशन तो क्या निकलेगा, integral m d x y यहाँ पर क्या होगा, कांस्टेंट होगा, plus integral n d y, यहाँ क्या लिखेंगे, leaving terms containing x, containing x is equal to constant. यहाँ आगे लिख रहे हैं इंटीग्रल m की वैल्यू क्या है, टू एक्स की power minus one by two y to power one by two plus x की power minus five by two y to power three by two d x और प्लस एन में कोई ऐसा टर्म नहीं है जिसमें एक्स ना हो, दोनों एक्स बैठे हुए हैं, तो इंटीग्रल क्या हो जाएगा, zero d y, zero d y is equal to c. अब इसको कैलकुलेट कर लो, रब करें इसको, नोट कर लिया, इसको इधर लिखे दे रहे हैं, तो आप x के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं, तो इसका इंटीग्रल क्या होगा, टू एक्स की power minus one by two plus one into y to power one by two plus, वाह भाई वाह क्या बात, गलत हो रहा ना, नहीं सही हो रहा, कुछ गलत हो रहा है, टू एक्स की power minus one by two plus one upon minus one by two plus one, यही भी तो आएगा ना, y to power one by two और plus x power minus five by two plus one upon minus five by two plus one into y to power three by two is equal to constant. आप थोड़ा कैलकुलेट कर लो, नीचे वन बाई टू आएगा, इस वन बाई टू का टू ऊपर जाएगा तो फोर हो जाएगा, तो फोर एक्स की power half into y to power half, ये कितना आएगा, माइनस का थ्री बाई टू आएगा ना, तो ऊपर जाके माइनस का टू बाई थ्री हो जाएगा, इंटू एक्स की power minus three by two into y to power three by two is equal to constant. यही फॉर्मेट ठीक है, काहे के लिए एलसीएम एलसीएम लेने कोई मतलब तो है नहीं यहाँ पर, तो ये आपका आंसर हुआ, ठीक। तो इस प्रकार से करिएगा, Type 5 हो गया, तो Reducible to Exact हमने ख़त्म कर दिया, ठीक है। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट क्लास में होगा, देखा जाएगा।